Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये Lenovo का 19.5 इंच का एलईडी monitor है जो repair करने के लिए आया है। तो पूरा वीडियो देखिए बिना स्किप किए हुए। तो इसमें एक screen की प्रॉब्लम है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि आ, किस टाइप की प्रॉब्लम है इसमें। और अगर पूरा वीडियो आप देखेंगे तो आप ज़रूर इस टाइप की प्रॉब्लम repair कर पाएंगे। और अगर आपको कोई सा भी एलईडी एलसीडी monitor का या डेस्कटॉप की पावर सप्लाई वगैरह चाहिए तो मैं नंबर दे दूंगा, आप उस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारे पास अवेलेबल होता है, हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो इसमें चलिए आपको दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम किस टाइप की है। कुछ अलग ही प्रॉब्लम है, तो बिना इसी पे पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए तो आप ज़रूर repair कर लेंगे अगर ये प्रॉब्लम आपको मिलेगी। तो चलिए एक बार पावर केबल लगाकर आपको दिखाता हूँ प्रॉब्लम किस टाइप की है। तो यहाँ पर देखिए, ये अभी display आगे आपको दिख रहा होगा। अब देखिए, अब ये प्रॉब्लम आएगी। ये देखिए, इस टाइप की प्रॉब्लम है। देखिए हल्का हल्का सा आ रहा है। अभी लाइट लाइट ऑफ करता हूँ, फिर आपको पूरा दिखेगा। ये देखिए, ये देखिए, अगर आपको दिख रहा होगा तो इस टाइप की प्रॉब्लम इसमें है। तो अभी इसको ओपन करेंगे और इसमें देखेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। है तो panel ही ख़राब, तो उसको हम repair करेंगे। खोल के फिर चेक करते हैं प्रॉपर। यहाँ पर देखिए, हमने ओपन कर लिया है। अब इसमें ज़्यादा कुछ हमें खोलना नहीं है, हमें काम इस पीसीबी में करना है, स्केलर बोर्ड पर। तो हम इसको निकाल लेंगे और इसमें अभी बताता हूँ आपको चेक क्या करना है सबसे पहले। अब देखिए यहाँ पर जैसा कि आपको पता भी होगा, ये आपका फ्यूज़ है जो फाइव वोल्ट आ रहा है हमारे कार्ड से supply D C to D C I C को ये फ्यूज़ लगा है। अगर ये फ्यूज़ ख़राब होगा तो आपको वाइट screen दिखेगी, तो आपको ये देखना है। अगर किसी में वाइट screen आ रही है तो ये फ्यूज़ भी ख़राब हो सकता है। उसके बाद इस कॉइल के through D C to D C I C में सप्लाई आ रहा है फाइव वोल्ट, और उससे सारी वोल्टेज हमारी बन रही हैं। अब यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर कुछ रजिस्टेंस आपको दिख रही होंगी। इसमें सी के बी हैं और B G H odd even, B G L odd even और B G H B G H, ये सारी वोल्टेज इनके थ्रू कॉफ में जा रहा है panel में। तो यहीं से हमारा सारा वोल्टेज मिल रहा है panel को। तो अगर यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम होगी या इस ic में प्रॉब्लम होगी तो इस टाइप की आपको प्रॉब्लम मिलेगी, जैसा कि अभी आपने देखा था display पर। हो सकता है ic भी ख़राब हो, या हो सकता है कॉफ में शॉर्टिंग हो, या panel में शॉर्टिंग हो, या ये रजिस्टेंस कोई ख़राब हो। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इसको सबसे पहले हम पावर लगा लेंगे, उसके बाद चेक करेंगे। ये ic आपको देखना है ओवर हीट हो रहा है या नॉर्मल कंडीशन में है, तो उससे भी आपको थोड़ा सा आइडिया लगेगा।
तो यहाँ पर देखिए हमने पावर लगा लिया है और ये panel ऑन भी हो गया है। तो अब हमें देखना है कि ये ic ओवर हीट हो रहा है नहीं। ये देखिए बहुत ओवर हीट हो रहा है। तो इस, इसमें दो रीज़न हो सकता है, या तो ये ic भी ख़राब हो सकती है dc to Dc, या कहीं पे शॉर्टिंग है। तो ये हमें देखना है कि सबसे पहले शॉर्टिंग चेक कर लेंगे। कहीं ज़्यादातर ओड इवन में आपस में ट्रैक शॉर्ट हो जाते हैं, इस वजह से ये प्रॉब्लम आती है। इस panel में खासकर ये LG फिलिप्स का panel आता है, एल एन टी का है। तो L N T, L G ये दो तीन panel हैं जिसमें इस टाइप की प्रॉब्लम आपको मिलेगी। तो ये बहुत हीट हो रहा है, इस पर आप उंगली नहीं रख सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है आपको मिलेगी, आप यहाँ पर ओवर हीटिंग का इशू देखेंगे। तो चलिए आपको एक बार वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ कि इसमें वोल्टेज आ क्या क्या रहा है। तो अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले फाइव वोल्ट चेक कर लेंगे। ये देखिए ये फोर पॉइंट फाइव वोल्ट आ रहा है अप्रॉक्स, ये सही है। अब उसके बाद हम और सारी वोल्टेज यहाँ पर मेज़र करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये बी जी एच चेक कर लेते हैं। ये देखिए बी जी एच का पॉइंट है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये बी जी एच कम आ रहा है, फोर्टीन वोल्ट आ रहा है, जबकि ये ट्वेंटी फाइव के आसपास होना चाहिए। वी जी एल भी एक बार देख लेते हैं। ये देखिए वी जी एल भी माइनस थ्री वोल्ट आ रहा है, जबकि ये सेवन के पास आसपास आना चाहिए, माइनस सेवन वोल्ट। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि वोल्टेज कम आ रही हैं और ये ic भी ओवर हीट हो रहा है। अब ओड इवन चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये भी कम आ रहा है और ये V G H odd even है, ये भी कम आ रहा है। तो ये वी जी एच वाली वोल्टेज भी यहाँ पर आती है, बट ये हाई लो हाई लो होता है ओड इवन। तो ये प्रॉब्लम है यहाँ पर, इसमें जो B G H V G L है वो दोनों वोल्टेज कम आ रही है। और ये वी डी डी देख लेते हैं, तो ये सही आ, ये देखिए वी डी डी जो है इसमें फ्लक्चुएशन हो रहा है, ये भी प्रॉब्लम है इसमें, ये वोल्टेज फ्लक्चुएट नहीं होना चाहिए। ये देखिए तो इसमें ic भी ख़राब हो सकती है और कहीं शॉर्टिंग भी हो सकता है, तो उसको हम चेक करेंगे कि ic ख़राब है या शॉर्टिंग है। तो यहाँ पर ये सारे जो कैपेसिटर लगे हुए हैं, कैपेसिटर उनको चेक कर लेंगे कि उनमें कहीं कोई शॉर्ट तो नहीं है। तो इससे हमें थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि कैपेसिटर शॉर्ट है या प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो यहाँ देखिए कोई कैपेसिटर हमें शॉर्ट नहीं दिखा रहा, नहीं तो ये आ, मीटर, मीटर से हमने बज़र पे किया है तो बज़र साउंड आता। तो अब यहाँ पर एक हम <clears throat> करेंगे कोई शॉर्टकट जुगाड़ करके कि अभी ये हम यहाँ पर जो B G H O D है और यहाँ पर जो बी जी एच और वी जी एल है, उनको यहाँ से जो रजिस्टेंस के थ्रू इसमें जा रही है वोल्टेज, उनको डिस्कनेक्ट करके देखेंगे। उनको डिस्कनेक्ट करने से ये होगा कि अगर ये कहीं शॉर्टिंग होगी तो हमारा display सही आ जाएगा, ये यहाँ से शॉर्टिंग हट जाएगी क्योंकि ये पॉइंट डिस्कनेक्ट हो जाएगा कॉफ से। तो ये हमें करके देखना है। अगर उससे भी नहीं होता है तो सी के बी एक बार देख लेंगे कि कहीं सी के बी में शॉर्टिंग तो नहीं है। और कई बार क्या होता है सी के बी लाइन शॉर्ट रहती है तो उससे भी फ्लक्चुएशन वोल्टेज या कम ड्रॉप होता है, तो ये सारी प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले हमें यही करके देखना है। अब अगर इधर से हम वोल्टेज हटा देंगे तो हमारा जो राइट साइड की कॉफ है उधर से भी सेम सप्लाई जाती है, तो उससे हमारा panel चलेगा। तो अभी इसको हम करके देख लेते हैं एक बार। तो अब देखिए, अब मैंने इधर से रजिस्टेंस निकाला था जो B G H O D one की है, और यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा कि पूरा ब्लैक हो गया है क्योंकि आ, मैंने अभी इसको हीट करके निकाला था। तो इसमें C K B, B G H O D one, B G H और वी जी एल सारा निकाल के देख लिया था, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई थी। अभी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो अभी ic मैंने नहीं निकाला क्योंकि ये लास्ट ऑप्शन है कि आप ic चेंज करेंगे, उसके पहले जो मैं आपको दिखाऊंगा वो सारी चीज़ें करनी है। तो यहाँ पर देखिए, एक ही साथ मत निकालिए, अगर ये, ये निकाल के देख लीजिए, B G H odd, B G H even सबसे पहले नहीं होता है तो एक एक करके सी के भी निकालिए। ध्यान रखिए कि थोड़ी सी वैल्यू अप डाउन रहती है रेजिस्टेंस की, ज़्यादातर सेम रहती है, कुछ जीरो वैल्यू की भी रहती है इसमें, तो आपको देखना है वो आ, फिर सेम अगर नहीं होता है तो लगाना भी है आपको। तो अब यहाँ पर इधर से हुआ नहीं था और दूसरी प्रॉब्लम दूसरी साइड में थी, तो अभी वो सॉल्व हो गया है। तो आपको पहले वोल्टेज चेक करवा देता हूँ, और ये ic ओवर हीट हो रहा था, अब नहीं हो रहा है, और वोल्टेज भी सारी बनने लगी। वो चेक चेक करवा के आपको फिर दिखाता हूँ कि हमने इसमें किया क्या है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पावर लगा दिया है और panel ऑन हो गया है। तो अब एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं।
तो अब देखिए बी जी एच इसमें आ रहा था बारह तेरह वोल्ट, अब देखिए ट्वेंटी एट आ रहा है, ये सही हो गया। और ic भी हीट नहीं हो रही है, इस पर उंगली हम रख सकते हैं, नहीं तो इतनी देर नहीं रख सकते थे, एकदम पूरा जलने लगता था। और अब बी जी एच चेक करवा दे, बी जी एल चेक करवा देता हूँ। ये देखिए माइनस सेवन वोल्ट आ गया। और ये देखिए वी जी एल लोड है, ये देखिए ये भी सही आ रहा है। अब ये V G H odd even देख लीजिए। अब यहाँ पर चेक करवाते हैं, ये देखिए ये यहाँ पर ओड इवन आ रहा है जो अप डाउन होता है, ये देखिए तो ये सही है, ये देखिए। और ये वी जी एच आ रहा है, ये वाली रजिस्टेंस, और ये वी जी एल की है। तो आपको ऐसे वन बाई वन करके चेक करना है। अब दिखाता हूँ मैंने इसमें किया क्या है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये रजिस्टेंस यहाँ पर लगी हुई थी सारी, ये यहाँ से यहाँ तक इस तरह से ऐसी रजिस्टेंस लगी हुई थी। इसमें ये वी जी एच था, ये वी जी एल था, ओ डी वन था, सी के वी के, ये सारे अगर आप कंटिन्यूटी भी दूसरे साइड से चेक करेंगे जिधर मैंने पहले दिखाया था तो यहाँ पर आएगा। तो वन बाय वन करके इधर से निकालते जाइए, एक साथ प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। आ, जब एक दो निकालेंगे, इसमें थोड़ी सी अगर शॉर्टिंग है तो आ, कुछ स्टेटस चेंज हो जाएगा panel का। और उसके बाद क्या हुआ था कि जब मैंने ये यहाँ चार रजिस्टेंस इधर से निकाली थी तो display सही आ गया था, बट ic ओवर हीट ही हो रही थी। तो सी के बी में भी शॉर्टिंग थी, तो मैंने सी के बी के जब निकाल दिए रजिस्टेंस सारे तो ic नॉर्मल हो गई। और अभी display आपको मैं चेक करवाता हूँ आ कैसा रहा है। तो आपको ऐसा करना है कि आपको दोनों साइड में करने के बाद लास्ट में आप D C to D C I C change करें। तो यहाँ पर ये देखिए इस टाइप की आपको प्रॉब्लम मिलेगी। और ये देखिए ये रजिस्टेंस है इस टाइप की जो हमने निकाली हुई है ये सारी, तो इनको निकाल देना है, इससे कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, panel आपका सही चलेगा। तो जब इधर मैंने निकाल दिया तो शॉर्टिंग रिमूव हो गई, तो हमारा display एकदम सही आने लगा। तो चलिए आपको एक बार, अ, चेक करवा देता हूँ। पावर लगा लेते हैं, पावर लगा के फिर display देखते हैं। ये देखिए ये वही टी एफ टी है जिसमें display अजीब सा आ रहा था, बिल्कुल आ ही नहीं रहा था। ये देखिए। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया होगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी। और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि बहुत सारी वीडियो हम आपके लिए इसी टाइप की लाते रहते हैं। तो ये देखिए एकदम, अ, display पूरा सही आ रहा है, अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए ये देखिए, तो आपने देखा होगा कितना, अ, इजी से panel repair हो गया। तो कुछ इसी टाइप की प्रॉब्लम और भी सेम monitor मेरे पास है, तो उसमें दूसरा इशू है, बस प्रॉब्लम इसी टाइप की होगी तो मैं वीडियो बनाऊंगा, तो आप ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।